नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक कवर करेंगे इंडियन ज्योग्राफी का, Mountains in India, यानी कि भारत में पर्वतों से रिलेटेड जो टॉपिक है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस टॉपिक को हम पूरे विस्तार में कवर करेंगे। ये जो टॉपिक है दो पार्ट में आप तक पहुँचाया जाएगा। फर्स्ट पार्ट में आज हमारा जो फर्स्ट पार्ट है इसमें हम उत्तर भारत के पर्वतों को देखेंगे, उत्तर भारत के पर्वतों को देखेंगे तथा सेकेंड पार्ट जो होगा हमारा उसमें हम हमारा जो मेन लैंड एरिया है, हमारा जो प्रायद्वीपीय भारत है उसके पर्वतों को कवर करेंगे। जो पार्ट वन को ये स्टार्ट कर लेते हैं, देख लेते हैं कि पार्ट वन में में हमने उत्तर भारत के कौन-कौन से पर्वतों को सम्मिलित किया हुआ है तथा यह जो टॉपिक है Mountains in India का, यह काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी दिलचस्प टॉपिक है आपके एग्जाम के लिए। तो इस टॉपिक को आप बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। इस टॉपिक को देखने के बाद जो है Mountains in India से रिलेटेड कोई भी जो प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जाएगा इस वीडियो से बाहर नहीं पूछा जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप देख लीजिए उत्तर भारत के मतलब उत्तर के पर्वतीय क्षेत्रों को जो है कितने भागों में डिवाइड किया जाता है। तो उत्तर के जो पर्वतीय क्षेत्र हैं उनको चार प्रमुख समांतर पर्वत श्रेणियों में बांटा जाता है। पहली है ट्रांस हिमालय, उसके बाद ग्रेट हिमालय, उसको हम बृहद हिमालय के नाम से भी जानते हैं, उसके बाद लघु या मध्य हिमालय और सबसे लास्ट में आपका आता है शिवालिक। इन नीचे के जो तीन है आपके ग्रेटर हिमालय, लघु हिमालय और शिवालिक हिमालय, इनका जो निर्माण है यह लेटेस्ट हुआ, यानी कि ये लेटेस्ट के फोल्ड माउंटेन है। आप यहाँ देखिएगा इनका जो निर्माण है एकदम नवीनतम निर्माण हुआ है। इन तीन तीन जो हैं पर्वत श्रृंखलाएं जो हैं ग्रेटर हिमालय, लघु हिमालय और शिवालिक, इन तीनों का जो निर्माण है यह नवीनतम हुआ है। परंतु ग्रेटर हिमालय से पहले भी हिमालय कुछ पर्वत श्रृंखलाएं थी जिनको हम कहते हैं ट्रांस हिमालय, यानी कि हिमालय से भी परे, मतलब कि जो हिमालय का निर्माण हुआ है उससे भी पहले कुछ पर्वतें विद्यमान थी उत्तर भारत में, तो उनको कहते हैं हम ट्रांस हिमालय। आइए आपको मैप के थ्रू भी दिखा देते हैं हम। तो यहाँ पे मैप हमारा है, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जैसा कि मैंने आपको बताया था ग्रेटर हिमालय की जो जो शुरुआत है यहाँ पे आपका ग्रेटर हिमालय जो यहाँ से स्टार्ट आपका होता है, यहाँ से आपका ग्रेटर हिमालय स्टार्ट होता है। आप देखिएगा जो ग्रेटर हिमालय है उसकी शुरुआत है आपकी होती है कहाँ से, तो ग्रेटर हिमालय की जो शुरुआत है आपके नंगा पर्वत से होती है। कहाँ से? नंगा पर्वत से ग्रेटर हिमालय आपका स्टार्ट होके यहाँ से सीधे आपका चला जाएगा यहाँ तक अरुणाचल प्रदेश के नामचा बरवा तक। कहाँ तक? तो नामचा बरवा पर्वत तक जो है आपका ग्रेटर हिमालय फैला हुआ है। यहाँ से कहाँ से? तो यहाँ से आपका नंगा पर्वत से स्टार्ट होकर, नंगा पर्वत से स्टार्ट होकर जो है नामचा बरवा अरुणाचल प्रदेश तक आपका ग्रेटर हिमालय है। ये जो आपका है ये आपका ग्रेटर हिमालय का पार्ट है। सीधे ये यहाँ से स्टार्ट होकर आपका सीधे आपका चला गया है यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश तक। वहीं ग्रेटर हिमालय के दक्षिण में, ग्रेटर ग्रेटर हिमालय के ठीक नीचे आपको मिलेगा मध्य हिमालय। यहाँ पे आप देख रहे हैं पीर पंजाल, धौलाधर, ये सभी जो मध्य हिमालय के पार्ट हैं, तो आप याद देखिएगा पीर पंजाल, धौल धौलाधर, ये सभी मध्य हिमालय के पार्ट हैं। तथा मध्य हिमालय के दक्षिण में आपको मिलेगा शिवालिक। सबसे दक्षिण में जो है आपको शिवालिक की पर्वत श्रृंखलाएं मिलेंगी। परंतु ये जो तीनों पार्ट हैं, ग्रेटर हिमालय आपका हो गया, मध्य हिमालय हो गया और शिवालिक हो गया, इनका जो निर्माण है एकदम लेटेस्ट हुआ है, ये नवीनतम मोड़दार पर्वत है। परंतु इसके हिमालय के अस्तित्व से पहले भी कुछ पर्वत श्रृंखलाएं थी जिनको हम ट्रांस हिमालय के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये आपका काराकोरम जो श्रेणी हो गया, यहाँ पे आपका जास्कर श्रेणी हो गई, आपकी जो कैलाश श्रेणी हो गई, ये जो है ट्रांस हिमालय का हिस्सा है। ट्रांस हिमालय का मतलब क्या होता है? हिमालय से भी परे, मतलब हिमालय के निर्माण से पहले भी कुछ पर्वत जो हैं अस्तित्व में थी जिनको हम ट्रांस हिमालय के नाम से जानते हैं। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा। तो सबसे पहले हम देखेंगे ट्रांस हिमालय को। तथा ट्रांस हिमालय की जो सबसे ऊंची चोटी है उसको हम कहते हैं गाडविन आस्टिन, या काराकोरम में मिलता है आपको। ट्रांस हिमालय का जो पहला भाग है, सबसे जो हाईएस्ट पीक है उसको हम काराकोरम कहते हैं, मतलब काराकोरम आता है, सबसे लॉन्गेस्ट श्रेणी है। ट्रांस हिमालय की जो सबसे लंबी श्रेणी है उसको काराकोरम कहते हैं। तथा काराकोरम में आपको मिलेगी गाडविन आस्टिन। तथा यह किसका भाग है? तो यह विश्व का सबसे, मतलब भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। तो आप इसे याद रखिए, जो केटू है, यह केटू जो है यह काराकोरम की सबसे ऊंची चोटी है, जो कि भारत की भी सबसे ऊंची चोटी है। तो आपको याद रखना पड़ेगा। तो आइए पूरे विस्तार में इसको कवर करते हैं ट्रांस हिमालय को। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं, सबसे पहले हम स्टार्ट कर लेते हैं ट्रांस हिमालय। ट्रांस हिमालय में सबसे पहले हम बात करेंगे काराकोरम श्रेणी की। तो मैंने आपको बताया था सबसे पहले काराकोरम श्रेणी है ट्रांस हिमालय की जो सबसे लंबी है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं it is longest and highest among all the trans Himalayas range, यानी कि ट्रांस हिमालय की जितनी भी श्रेणियाँ जैसे काराकोरम श्रेणी, लद्दाख श्रेणी, कैलाश श्रेणी, तो इन सभी में सबसे जो लॉन्गेस्ट और हाईएस्ट है वह आपको मिलेगी काराकोरम श्रेणी। तथा काराकोरम श्रेणी का जो उद्गम है, जो ओरिजिन या पामिर नॉट से होता है, कहाँ से? तो पामिर नॉट से जो है काराकोरम श्रेणी का उद्गम होता है, जो कि highest plateau of the world है, जिसको पामिर नॉट को हम रूफ ऑफ the world के नाम से भी जानते हैं। आइए मैप के थ्रू समझते हैं पामिर नॉट है क्या। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं, तो पामिर नॉट कुछ है नहीं, कुछ है नहीं, बस एक है। यहाँ पे आके बहुत तीन चार जो पर्वत श्रृंखलाएं वो आके मिल जाती हैं। तो जहाँ पे ये चार पर्वत श्रृंखलाएं मिलती हैं वहीं पे एक गांठ के जैसा बन जाता है, उसी को हम पामिर नाट के नाम से जानते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं पामिर नाट। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं इस साइड से, यानी कि उत्तर पश्चिम से आपसे एक, एक पर्वत श्रृंखला आ रही है, हिंदुकुश श्रेणी, हिंदुकुश श्रेणी आके यहाँ पे मिलती है। उसके बाद तिब्बत एरिया से आपकी कुनलुन श्रेणी आके यहाँ से मिलती है। उसके बाद इधर से काराकोरम श्रेणी जाके यहाँ पे मिलती है तथा यहीं पे जाके तीनों जो पर्वत श्रृंखलाएं आके मिल जाती हैं तो यहाँ पे एक गांठ के समान बन जाता है जिसको हम पामिर नॉट कहते हैं। तो इसे आप ध्यान रखिएगा तथा यहीं से जो है काराकोरम श्रेणी का उद्गम होता है। तो I hope आप समझ गए होंगे पामिर नॉट क्या है। यहाँ से उत्तर पश्चिम से आपका हिंदुकुश श्रेणी आके मिलती है, यहाँ पे इधर से तिब्बत से आपका कुनलुन श्रेणी आके मिलती है। उसके बाद इधर से काराकोरम श्रेणी जाके एक ही जगह पर मिल जाती है, जैसे यहाँ पे एक गांठ का निर्माण हो जाता है, ऐसा प्रतीत होता है। तथा इसी गांठ को हम पामिर नॉट के नाम से जानते हैं तथा यह पामिर नॉट जो है रूफ ऑफ the world भी कहा जाता है। तो आप इसे याद रखिएगा। I hope आपको यह क्लियर हो गया होगा। तो यहाँ पे आप देख रहे थे वही चीज़ हम यहाँ पे बात कर रहे थे। यह जो नॉट है, यह जो गांठ है, यह किससे बनती है? तो कन्वर्जेंस आप हिंदुकुश Mountains, हिंदुकुश माउंटेन जो आपका कहाँ से आती है? तो उत्तर पश्चिम यानी कि पाकिस्तान के एरिया से आती है। उसके बाद सुलेमान Mountains, उसके बाद काराकोरम जो Mountains है, और उसके बाद कुर्नूल श्रेणी जो कि कहाँ से आती है? तिब्बत से आती है। तो ये जो चार Mountains है जाके एक ही जगह मिल जाती हैं, तो इसी कन्वर्जेंस को जो कहा जाता है पामिर not. I hope आपको क्लियर हो गया होगा। तथा काराकोरम श्रेणी के सबसे ऊंची चोटी है गॉडविन ऑस्टिन के टू, जिसको हम कोगीर के नाम से भी जानते हैं। कोगीर के नाम से इसको चीन में पुकारा जाता है। चीन के लोग जो हैं के टू को कोगीर के नाम से जानते हैं। तथा इसकी कुल ऊंचाई आपको मिलेगी 8611 मीटर। I hope आपको याद होगा। यह जो गॉडविन ऑस्टिन है, जिसको हम के टू के नाम से भी जानते हैं, यह जो है पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में आपको याद रखना पड़ेगा, पीओके का एरिया यानी कि पीओके में यह पड़ता है जो है गॉडविन ऑस्टिन के टू। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा इसको चीन में कोगीर के नाम से भी जानते हैं। तथा इसकी जो ऊंचाई है 8611 मीटर है। यहाँ पे आप देख रहे हैं माउंट एवरेस्ट के बाद दुनिया की जो सबसे दूसरी ऊंची चोटी है वह है गॉडविन ऑस्टिन यानी कि के टू। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा इस काराकोरम श्रेणी में बहुत सारे ग्लेशियर, बहुत सारे जो है हिमनद भी आपको मिलेंगे। आप याद रखिएगा सबसे बृहत्तम यानी कि ट्रांस हिमालय का सबसे ऊंचा जो श्रेणी है वह काराकोरम श्रेणी है। तो सबसे ऊंचाई पर स्थित होने के कारण जो है यहाँ पे जो है इसकी जो श्रेणी है पूरी बर्फ से ढकी होती है। तो यहाँ पे जो है बहुत सारे ग्लेशियर का निर्माण होता है। तो उन सारे ग्लेशियरों में कुछ इंपॉर्टेंट ग्लेशियर हैं जिनको हम पढ़ेंगे, जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट ग्लेशियर आपका है सियाचिन ग्लेशियर। तो सियाचिन ग्लेशियर के बारे में ये जान लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं highest and longest glacier in India, यानी कि भारत का सबसे ऊंचा और सबसे लंबा ग्लेशियर है सियाचिन ग्लेशियर। इसकी कुल लंबाई आपको मिलेगी छिहत्तर किलोमीटर। कितनी है? तो छिहत्तर किलोमीटर कुल इसकी लंबाई है। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा यह दुनिया का सबसे ऊंचा बैटल फील्ड भी है सियाचिन, आप याद रखिएगा यह दुनिया का सबसे ऊंचा बैट-, बैटल फील्ड भी है, तो आप इसे याद रखिएगा। उसके बाद जो सियाचिन ग्लेशियर है यहाँ से नुब्रा नदी भी निकलती है, आप याद रखिएगा।
जो सियाचिन ग्लेशियर है, यहाँ से नुब्रा नदी भी निकलती है, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। तथा यह नुब्रा नदी बाद में जाकर श्योक नदी में मिल जाती है और जो श्योक नदी है यह बाद में जाकर सिंधु नदी में मिल जाती है। तो आप इसे याद देखिएगा, सियाचिन ग्लेशियर से जो है नुब्रा नदी निकलती है, यह नुब्रा नदी जो है जाके मिल के मिल जाती है श्योक नदी में, तथा बाद में जो श्योक नदी है यह सिंधु नदी में जाकर मिल जाती है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। अब दूसरा इंपॉर्टेंट ग्लेशियर आपका है बाल्टोरो ग्लेशियर, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो बाल्टोरो जो ग्लेशियर है आपको मिलेगा कहाँ पे, तो यह गिलगित बाल्टिस्तान वाले एरिया में आपको मिलेगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं गिलगित बाल्टिस्तान वाले एरिया में आप मिलेगा आपको बाल्टोरो ग्लेशियर। ग्लेशियर इसकी कुल जो लंबाई है तिरसठ किलोमीटर है। कितनी? तो तिरसठ किलोमीटर कुल इसकी लंबाई है, जिसे आप ध्यान दीजिएगा। तथा यहाँ से एक नदी निकलती है जिस जिसको हम कहते हैं सिगार नदी। आप याद देखिएगा, जो सिगार नदी है यह बाल्टोरो ग्लेशियर से निकलती है तथा यह नदी जाके सिंधु नदी में मिल जाती है, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। इसके बाद एक और इम्पोर्टेंट ग्लेशियर है जो कि भारत का दूसरा सबसे लंबा ग्लेशियर है, बियाफो ग्लेशियर। तो बियाफो ग्लेशियर की कुल लंबाई है सत्तर किलोमीटर, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, यह भारत का दूसरा सबसे लंबा ग्लेशियर है। तो इस तरह से हमने ट्रांस हिमालय की जो पहली इंपॉर्टेंट श्रेणी थी काराकोरम, उसको हमने कंप्लीट कर लिया है। अब हम बात करेंगे लद्दाख श्रेणी की। ये लद्दाख श्रेणी को देख लेते हैं कहाँ पे मैप में है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये आपकी हो गई, यहाँ पे काराकोरम श्रेणी हो गई जो कि ट्रांस हिमालय की सबसे लंबी और सबसे ऊंची श्रेणी है। फिर उसके बाद काराकोरम के ठीक दक्षिण में आपको मिलेगी जो है लद्दाख श्रेणी। यहाँ पे आप देख रहे हैं काराकोरम के ठीक दक्षिण में आपको मिलेगी लद्दाख श्रेणी श्रेणी। तो इसी के बारे में हम बात करेंगे। तो आइए बात करते हैं लद्दाख श्रेणी के बारे में। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं लद्दाख जो है, Ladakh range lies to south east of the Karakoram range. तो दक्षिण पूर्व में स्थित है काराकोरम रेंज के, आप इसे याद देखिएगा, काराकोरम रेंज के दक्षिण पूर्व में अवस्थित है लद्दाख श्रेणी, तो आप इसे याद रखिएगा। तथा यह जो है, जो लद्दाख श्रेणी है, यह काराकोर, यह काराकोरम से श्योक नदी, मतलब जो श्योक नदी है यह काराकोरम को लद्दाख से अलग करती है। यहाँ पे आप देख रहे हैं काराकोरम श्रेणी को लद्दाख से कौन अलग करती है, तो श्योक नदी। आप ध्यान दीजिएगा, जो श्योक नदी है यह काराकोरम को लद्दाख से अलग करती है। और लद्दाख को जास्कर से कौन नदी अलग करती है, तो इंडस नदी। तो दोनों आपको याद रखना है, जो श्योक नदी है यह काराकोरम को लद्दाख से जुदा करती है और जो इंडस नदी है यह लद्दाख को जास्कर से जुदा करती है, तो इसे भी आपको याद रखना है। तथा लद्दाख श्रेणी में आपको मिलेगा खारदुंगला पास, जो कि भारत का सबसे ऊंचा मोटर रो मोटरेबल रोड, यानी कि जो खारदुंगला पास है, जो खारदुंगला दर्रा है, यह भारत का सबसे ऊंचाई पर स्थित मोटरेबल रोड, यानी कि यहाँ पे आप गाड़ी चला सकते हैं। यह भारत का सबसे ऊंचा पास है खारदुंगला पास। यहाँ पे आप देख रहे हैं यह इंडियाज हाईएस्ट मोटरेबल रोड है, यानी कि यहाँ पे आप गाड़ी चला सकते हैं खारदुंगला पास। तो ऐसे आप याद देखिएगा। तथा चांगला पास भी लद्दाख रेंज में स्थित है, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। तथा यह जो लद्दाख रेंज है, these range extend into China where they are known as Kailash range, यानी कि लद्दाख जो श्रेणी है जैसे ही तिब्बत की तरफ बढ़ती है, तिब्बत में घुसती है, तो उसको हम कैलाश के नाम से जानते हैं और कैलाश के नाम से जाना जाता है तिब्बत में। तो आपको पता होगा तिब्बत जो है किसका पार्ट है, तो चीन का पार्ट है, चीन का कब्जा है तिब्बत पे, तो इसको कैलाश के नाम से जानते हैं। जो लद्दाख श्रेणी है वह जैसे ही तिब्बत के एरिया में घुसती है तो उसको कैलाश के नाम से जाना जाता है। तो इसे आप ध्यान दीजिए, कोई चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है, These range extend into China where they are known as the Kailash ranges. They include Mount Kailash and Mansarovar Lake. तो आपको पता होगा यह माउंट कैलाश और मानसरोवर लेक की इंपॉर्टेंस हमारे यहाँ क्यों है, क्योंकि जो माउंट कैलाश है भगवान शंकर यानी कि भगवान शिव का घर है, तथा यह जो मानसरोवर लेक है यहाँ से भारत की तीन इंपॉर्टेंट नदियाँ निकलती हैं। सिंधु कौन कौन सी, सिंधु हो गई आपकी, सतलज हो गई, और एक नदी कौन सी है, सिंधु हो गई, सतलज हो गई और ब्रह्मपुत्र। ये तीन इंपॉर्टेंट नदियों का स्रोत है मानसरोवर लेक। इसी कारण से भारत में इसका काफ़ी महत्व है। इसके बाद आपको लद्दाख श्रेणी में मिलेगा पैंगोंग लेक, जो कि इंडियाज़ की लार्जेस्ट सलाइन लेक है। काफ़ी खूबसूरत लेक है पैंगोंग लेक, क्यों लेकिन इसका जो पानी है यह पीने योग्य नहीं है, क्योंकि यह भारत की सलाइन यानी कि लवणी झील है। यहाँ के यहाँ का जो वाटर है यह लवणी है यानी कि सलाइन है। यह इंडिया का सबसे सलाइन लेक है जो इंडिया चाइना के बॉर्डर पर स्थित है। तथा आपको पता होगा पैंगोंग लेक, लेक जो है इस समय विवाद का कारण था। यहीं पे जो है चीनी सैनिकों ने तो चीनी सैनिक और भारत सैनिकों के मध्य जो है थोड़ी सी झड़प भी हुई थी। इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है यहाँ पे याद रखने का, जो लद्दाख श्रेणी है इसकी सबसे ऊंची चोटी आपको मिलेगी स्टॉक कांगड़ी। कौन सी है? तो जो स्टॉक कांगड़ी है यह लद्दाख श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी है स्टॉक कांगड़ी। आप याद देखिएगा। This peak is located in Hemis national park, यानी कि जो हेमिस नेशनल पार्क है, हेमिस नेशनल पार्क है जो है यह कहाँ पे है, तो स्टॉक कांगड़ी जो श्रेणी है लद्दाख की, इसी में आपको मिलेगा Hemis national park. It is the only national park in the India India's north of the Himalaya, यानी कि हिमालय के उत्तर में स्थित है यह हेमिस नेशनल पार्क। तो आप इसे याद रखिएगा, जो हेमिस नेशनल पार्क है एकमात्र भारत का नेशनल पार्क है, राष्ट्रीय उद्यान है जो हिमालय के उत्तर में स्थित, यानी कि यह ट्रांस हिमालय में स्थित है हेमिस नेशनल पार्क। तो आप याद देखिएगा ट्रांस हिमालय में स्थित है, तो ट्रांस हिमालय के लद्दाख श्रेणी में आपको मिलेगा हेमिस नेशनल पार्क। अब हमने लद्दाख श्रेणी को भी कवर कर लिया है। अब हम ट्रांस हिमालय की जो तीसरी श्रेणी है कैलाश श्रेणी, इसको हम कंप्लीट करेंगे। तो कैलाश श्रेणी को ये कंप्लीट कर लेते हैं।
तो जो कैलाश श्रेणी है यहाँ पे आप देख रहे हैं हाईएस्ट पॉइंट इसका आपको मिलेगा माउंट कैलाश 6638 मीटर। कैलाश श्रेणी कुछ नहीं है, बस आपको पता होना चाहिए जो लद्दाख श्रेणी है, लद्दाख का जो भाग तिब्बत में घुस जाता है उसी को हम कैलाश रेंज के नाम से जानते हैं। तो कैलाश श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी आपको मिलेगी माउंट कैलाश तथा the mountain is located in lake Mansaro lake Mansarovar तथा सोर्सेज लेक मानसरोवर है यह इंडस नदी का, सतलुज नदी का, ब्रह्मपुत्रा नदी का, करनाली नदी जिसको हम घाघरा के नाम से जानते हैं, इस नदी का यह सोर्स है लेक मानसरोवर। तो आपको यह याद रखना है। तो दोस्तों यहाँ पे हमने जो हमारा ट्रांस हिमालय का पार्ट था उसको हमने पूरे विस्तार में कवर कर लिया है। अब हम स्टार्ट करेंगे हिमालय यानी कि ग्रेटर हिमालय से। तो चलिए ग्रेटर हिमालय को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैप के थ्रू भी हम देखेंगे। तो मैप के थ्रू मैंने आपको बताया था जो ग्रेटर हिमालय है इसकी शुरुआत कहाँ से होती है। तो ग्रेटर हिमालय की जो शुरुआत है यह नंगा पर्वत से लेके यह जो है अरुणाचल प्रदेश के नामचा बरवा पर्वत तक स्थित है। तो आपको पता होना चाहिए, तो इसी के बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले आइए बात करते हैं ग्रेटर हिमालय की जंस्कार श्रेणी के बारे में। तो जो जंस्कार श्रेणी है यह ग्रेटर हिमालय का ही हिस्सा है, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। जो जंस्कार श्रेणी है यह ग्रेटर हिमालय का ही पार्ट है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं it lies south of the Ladakh range, यानी कि यह लद्दाख रेंज के साउथ में स्थित है तथा cut across by the Zanskar river, तथा यह जंस्कार रिवर के द्वारा काट मतलब कट किया जाता है, मतलब जंस्कार जो रिवर है यह जंस्कार श्रेणी को जो है लद्दाख श्रेणी से अलग करती है, तो आप ध्यान दीजिएगा। तथा यह जो श्रेणी है जंस्कार श्रेणी यह उत्तराखंड तक फैली हुई है, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। तथा they contain some prominent peaks like Mount Kamet, आपको माउंट कामेट आपको मिलेगा यहीं पे जो है माउंट कामेट जो है यह आपको मिलेगा कहाँ पे, तो माउंट कामेट आपको मिलेगा जो है जंस्कार रेंज में। उसके बाद नंदा देवी भी आपको जंस्कार रेंज में मिलेगी और उसके बाद आपको केदारनाथ जो है यह भी आपको जंस्कार रेंज में ही मिलेगा। उसके बाद जो है लिपुलेख जो पास है यह भी जंस्कार श्रेणी का ही हिस्सा है, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। जो लिपुलेख पास है यह भी जंस्कार श्रेणी का ही हिस्सा है। उसके बाद जो जंस्कार श्रेणी है यह आपको इस यहाँ पे आपको स्पीति वैली मिलेगी, लाहौल वैली मिलेगी और किन्नौर वैली, ये सभी जो वैलियाँ हैं आपको मिलेंगी जंस्कार श्रेणी में, तो आपको याद रखना है। इसके बाद हम आइए बात कर लेते हैं ग्रेटर हिमालय की, मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था यह northern most of all Himalayan श्रेणी यानी कि हिमालय की जितनी भी श्रेणियां हैं उसके सबसे उत्तर में आपको मिलेगा ग्रेट हिमालय यानी कि बृहद हिमालय, इसको हिंदी में कहते हैं, आप याद रखिएगा। ग्रेटर हिमालय को हम बृहद हिमालय के नाम से जानते हैं तथा हिमालय के जितनी भी श्रेणियां हैं उन सभी श्रेणियों के सबसे उत्तर में आपको मिलेगा बृहद हिमालय, तो आप इसे याद रखिएगा। इसकी जो एवरेज ऊंचाई है इकसठ सौ मीटर है, तो आप ध्यान दीजिएगा। ग्रेटर हिमालय की जो एवरेज एवरेज ऊंचाई है वह इकसठ सौ मीटर है, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। तथा इसकी जो लेंथ है टोटल 2400 किलोमीटर है फ्रॉम नंगा पर्वत, यानी कि मैंने आपको बताया था जम्मू कश्मीर के नंगा पर्वत से लेके यह अरुणाचल प्रदेश के नामचा बरवा पर्वत तक स्थित है। कौन सा? तो जो हमारा है ग्रेटर हिमालय, तो आपको याद रखना है। तथा ग्रेटर हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो माउंट एवरेस्ट। आप ध्यान दीजिएगा, जो माउंट एवरेस्ट है यह ग्रेटर हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है, परंतु यह जो माउंट एवरेस्ट है यह जो है भारत का हिस्सा नहीं है, मतलब भारत में नहीं आता है, नेपाल में पड़ जाता है। तो इस कारण से जो है इसको भारत की सबसे ऊंची चोटी नहीं कहते हैं। अगर भारत की बात हो तो यह अगर आप पीओके को मानते हैं इंडिया का हिस्सा, अगर पीओके को अगर मानते हैं इंडिया का हिस्सा, इस हिसाब से हमारी जो भारत की सबसे ऊंची चोटी हो जाएगी के टू। वहीं अगर पीओके को अगर हम छोड़ दें तो भारत की सबसे ऊंची चोटी हो जाती है हमारी कंचनजंगा। तो इसे आपको याद रखना है। अगर, अगर हम पीओके को इंडिया का हिस्सा ले लेते हैं, मान लेते हैं, तो जो के टू है, जो गॉडविन ऑस्टिन है, वह भारत की सबसे ऊंची चोटी हो जाएगी। वहीं अगर हम पीओके को भारत का हिस्सा नहीं मानते हैं तो जो कंचनजंगा है यह भारत की सबसे ऊंची चोटी हो जाएगी। तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। तथा यह जो माउंट एवरेस्ट है आपको नेपाल में अवस्थित होने के कारण इसको भारत की सबसे ऊंची चोटी नहीं कहते हैं। वहीं जो माउंट एवरेस्ट है यह दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है जो बृहद हिमालय यानी कि ग्रेटर हिमालय में अवस्थित है। वहीं माउंट कंचनजंगा जो है तीसरी सबसे विश्व की ऊंची चोटी, आप यहाँ देखिए कि विश्व की तीसरी सबसे ऊंची चोटी है माउंट कंचनजंगा। और इसके बाद माउंट मकालू भी आपको मिलेगा बृहद हिमालय में, जो विश्व की पांचवी सबसे ऊंची चोटी है, तो इसे भी आपको याद रखना है। तथा यह जो <coughs> ग्रेटर हिमालय है इसमें आपको मिलेगा लद्दाख में जोजिला पास है, लद्दाख में जोजिला पास, उसके बाद हिमाचल प्रदेश में बारालाचा पास, पास शिपकिला पास, उत्तराखंड में थागाला, उसके बाद नीति पास, उसके बाद लिपुलेख पास, सिक्किम में आपको नाथुला और जलेपला पास, अरुणाचल प्रदेश में आपको बोमडिला पास। तो ये सभी इंपॉर्टेंट पास यानी कि इंपॉर्टेंट जो दर्रे हैं ये आपको मिलेंगे ग्रेटर हिमालयाज में, तो इसे भी आपको याद रखना है। तो ये सभी इंपॉर्टेंट हैं जो आप याद रखें। एक चीज़ और आप ध्यान दीजिएगा, जो ग्रेटर हिमालयाज हैं ये लगातार हैं, इनमें कोई भी गैप नहीं आएगा। आइए इसको मैप के थ्रू देखते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं, मैप कहाँ गया आपका, तो हाँ यहाँ पे मैप है। तो जो ग्रेटर हिमालयाज है आप देख रहे हैं यहाँ पे, जो ग्रेटर हिमालयाज है, यहाँ से आपका ग्रेटर हिमालय जो स्टार्ट होते हैं, आपका जो ग्रेटर हिमालय स्टार्ट होते हैं, यहाँ पे आप देखेंगे लगातार इनमें कोई भी गैप नहीं है, लगातार ये फैले हुए हैं ग्रेटर हिमालय, यानी कि इनमें जो गैप है काफ़ी कम देखने को मिलता है ग्रेटर हिमालय में। थोड़े थोड़े जो गैप है वे गैप किस कारण से हैं, तो वहाँ पे वे जो दर्रे हैं वही थोड़े थोड़े से गैप है, परंतु यहाँ पे अधिक गैप देखने को नहीं मिलता है ग्रेटर हिमालयाज में। तो आपको यही चीज़ मैं बताना चाह रहा था यहाँ पे। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जो लिखा हुआ है कि ग्रेटर हिमालय जो है यह कंटिगुअस है, यानी कि यहाँ पे कोई गैप देखने को नहीं मिलता है, तो इसे आप याद रखिएगा। क्या तथा जो ग्रेटर हिमालयाज है यहाँ पे बहुत कम वर्षा देखने को मिलती है शिवालिक और मध्य हिमालय से, यानी कि शिवालिक और मध्य हिमालय की अपेक्षा जो है ग्रेटर हिमालय में बहुत ही कम वर्षा देखने को मिलती है। तो ये फैक्ट भी आपको याद रखना है। अब हम बात करेंगे मध्य हिमालय श्रेणी की। तो बृहद हिमालय के दक्षिण में आपको मिलेगी मध्य हिमालय, यानी कि इसको हम मिडिल हिमालय के नाम से जानते हैं, तथा यह less in height and discontinuous, यानी कि यह जो है हाइट में बृहद हिमालय से छोटे हैं और ये लगातार नहीं, इनमें बहुत सारा गैप आपको देखने को मिलेगा। ये गैप किस कारण से है आपको मैं आगे बताऊंगा। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं इनकी सी लेवल से ऊंचाई आपको मिलेगी सैंतीस सौ से लेकर पैंतालीस सौ मीटर, तथा इन इस यहाँ पे आपको मिलेगा पीर पंजाल। इसकी इंपॉर्टेंट जो श्रेणी है मध्य मध्य हिमालय में आपको पीर पंजाल मिलेगी इंपॉर्टेंट जम्मू कश्मीर में, धौलाधार हिमाचल प्रदेश में, मसूरी रेंज उत्तराखंड में, महाभारत नेपाल में, दार्जिलिंग हिमाचल प्रदेश में, सॉरी दार्जिलिंग वेस्ट बंगाल में। तो ये इंपॉर्टेंट श्रेणियाँ हैं जो आपको मध्य प्रदेश मतलब मध्य हिमालय में मिलेंगी। पीर पंजाल जम्मू कश्मीर, धौलाधार हिमाचल प्रदेश, मसूरी रेंज जो है उत्तराखंड, महाभारत नेपाल, दार्जिलिंग हिल्स वेस्ट बंगाल, इसे आपको याद रखना है। तथा यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पे जो मध्य हिमालय है इसमें कुछ चपटी घाटियाँ यानी कि फ्लैट वैलीज भी देखने को मिलती हैं, जिनको हम डून्स के नाम से जानते हैं। तो मिडिल हिमालयाज जो हैं, मिडिल हिमालयाज में बहुत सारे डून्स यानी कि चपटी घाटियाँ भी देखने को मिलती हैं। तो इन घाटियों को डून्स के नाम से जानते हैं। इसका फेमस एग्जांपल है देहरादून, यानी कि जो देहरादून है यह मध्य हिमालय में मिडिल हिमालय का हिस्सा है, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। उसके बाद जो पीर पंजाल श्रेणी है यह जो है मिडिल हिमालय की सबसे लंबी श्रेणी, आप ध्यान दीजिएगा। पीर पंजाल श्रेणी आपको मिलेगी कश्मीर में, तथा यह मध्य हिमालय की सबसे लंबी श्रेणी है, तो आपको याद रखना है। तथा ये cut across by the Jhelum and Chenab river, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। तथा जो है फेमस पास मध्य मध्य आपको हिमालय मिलेंगे कौन कौन से, तो पीर पंजाल पास हो गया, उसके बाद बनिहाल पास हो गया, तथा इसे आप ध्यान दीजिएगा पीर पंजाल पास और बनिहाल पास ये फेमस पास हैं जो आपको मिलेंगे कहाँ पे, <clears throat> तो मध्य हिमालय में, तो आपको याद रखना है। इसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं धौलाधार रेंज भी इंपॉर्टेंट है, यह हिमाचल प्रदेश में आपको मिलेगी धौलाधार रेंज, यह भी मध्य हिमालय का हिस्सा है। तथा हाँ, तो ये भी हिमाचल प्रदेश का हिस्सा है धौलाधार, इसे भी आप ध्यान रखिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको कश्मीर वैली जो है, कश्मीर की जो घाटी है यहीं पे मध्य हिमालय में आपको मिलेगी। उसके अलावा कांगड़ा जो है, कांगड़ा की घाटी, उसके बाद जो कुल्लू वैली है हिमाचल प्रदेश की, ये सभी जो फेमस वैलियाँ हैं यह भी आपको मिलेगी मध्य हिमालय में, तो आप इसे याद रखिएगा। तथा मध्य हिमालय जो हमारा है, जो मिडिल हिमालय, इसमें जो फेमस, फेमस जो प्रसिद्ध हिल स्टेशन है वो भी देखने को मिलेगा। वो शिमला हो गया, मसूरी हो गया, डलहौजी हो गया हिमाचल प्रदेश, रानीखेत, नैनीताल, अल्मोड़ा और दार्जिलिंग, ये फेमस हिल स्टेशन है जो आपको देखने को मिलेंगे कहाँ पे, तो मिडिल हिमालयाज में। तो इनके बारे में भी आपको याद रखना है। अब हिमालय की जो लास्ट श्रेणी है वह आपको मिलेगी शिवालिक श्रेणी, तो इसे भी आपको याद रखना है। तो शिवालिक श्रेणी कुछ नहीं है, बस यह जो मिडिल हिमालय है, मिडिल हिमालय के एकदम साउथ में स्थित है शिवालिक। तथा इसी के बारे में आइए देख लेते हैं। तो जो आउटर मोस्ट रेंज है हिमालय की उसको हम शिवालिक कहते हैं, यानी कि हिमालय की सबसे जो निचली है, मतलब सबसे जो दक्षिण में स्थित है रेंज, उसको हम शिवालिक के नाम से जानते हैं। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा यह जो जम्मू कश्मीर से असम तक फैली हुई है, इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। इसकी एवरेज ऊंचाई है 900 से लेकर 1100 मीटर, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। तथा जो सेडिमेंट होते हैं, जो अवसाद होते हैं, उन्हीं से निर्मित है यह शिवालिक रेंज, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। बहुत सारे सेडिमेंटों और अवसादों से निर्मित है यह शिवालिक रेंज, यानी कि हिमालय से जो भी पर जो भी नदियां निकलती हैं, उन नदियों के द्वारा जो गाद यानी कि जो सिल्ट बहा के लाया जाता है, उन्हीं सिल्टों से बना है यह शिवालिक रेंज, यानी कि शिवालिक श्रेणी, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। तथा यह जो शिवालिक श्रेणी है, यह जो है इसका बहुत सारा जो एरिया है वह ग्रेवल और एलुवियम, यानी एलुवियम हम कहते हैं जलोढ़ मिट्टी को, यानी कि जलोढ़ मिट्टी से इसका बहुत सारा एरिया एरिया ढका हुआ है शिवालिक श्रेणी का, तो इसे आपको याद रखना है। तो यहाँ पे हमने बहुत सारी जो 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 इंपॉर्टेंट फैक्ट और पॉइंट बन सकते थे हिमालय से रिलेटेड, उसको हमने कवर कर लिया है। अब हम कुछ इंपॉर्टेंट पर्वतों को भी कवर कर लेते हैं जो एग्जाम में आपके पूछे जा सकते हैं। तो कुछ इंपॉर्टेंट हिल्स आपको मिलेंगे देखने को जम्मू रीजन में जम्मू हिल्स हैं, वहीं अरुणाचल प्रदेश में आपको देखने को मिलेगी Dafla hills, Mishmi hills, Abor hills और मिश्री हिल्स। उसके बाद उत्तराखंड में आपको मिलेगा धांग रेंज, धुंधवा रेंज, नेपाल में आपको मिलेगा चुरैया घाट हिल्स। तो ये सभी कुछ हिल्स हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, मैच the following के रूप में इन्हें भी आप याद रख सकते हैं। उसके बाद हम नॉर्थ ईस्ट में कुछ पर्वतों का ये देख लेते हैं। तो नॉर्थ ईस्ट में कुछ पर्वत हैं अरुणाचल प्रदेश में कौन कौन से हैं, तो डाफला हो गया, मिसमी हो गया, अबोर हो गया, मिरी हो गया, पटकई हिल्स हो गया, ये सभी किसके हिस्सा हैं, तो ये सभी हिस्सा हैं किसके, तो ये अरुणाचल प्रदेश का हिस्सा है। वहीं असम में आपको मिकिर हिल्स देखने को मिलेगा। उसके बाद मेघालय में गारो, खासी, जयंतिया पर्वतें हैं। उसके बाद नागालैंड में आपको मिलेगा नागा हिल्स, आप इसे याद रखिएगा। तथा नागा हिल्स की जो सर्वोच्च चोटी है वो है सारामती, जिसकी ऊंचाई है अड़तीस छब्बीस मीटर। ये सभी उतनी इंपॉर्टेंट है नहीं आपके एग्जाम के लिए, बस ये जो पूछा जा सकता है मैच the following के रूप में, इसीलिए मैंने यहाँ पे इसको अपलोड किया हुआ है। तो इन सभी को आपका एक मैप आपके दिमाग में होना चाहिए, क्योंकि यहाँ से मैच the following के रूप में आपके एग्जाम में प्रश्न पूछा जा सकता है। उसके बाद मिजोरम में आपको देखने को मिलेगा मिजो या लुसाई हिल्स, इसको जो है इनकी सबसे ऊंची चोटी है मिजो हिल्स की माउंट ब्लू Mountains, तो इसे भी आपको याद रखना है। तो दोस्तों यहाँ पे हमने <clears throat> उत्तर भारत के जितने भी पर्वत श्रृंखलाएँ थी, पर्वतें थी, उनको हमने कंप्लीट कर लिया है। तथा भाग दो में हम जल्दी मिलेंगे आपसे, तथा भाग दो में हम कंप्लीट करेंगे यानी कि प्रायद्वीपीय भारत के पर्वतों को। तो चलिए वीडियो को बंद करते हैं आज के, कल हम फिर मिलेंगे एक नए सेशन के साथ जो कि पार्ट टू होगा हमारा। इसका पार्ट टू में हम कंप्लीट करेंगे मेन लैंड का जो पर्वत है उसको। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.